साथियों मैं भारत का पहला प्रधान मंत्री हूँ जिसका जन्म आजादी के बाद हुआ आजादी के अंदोलन में करोड़ों भारतियों ने स्वराज के लिए जीवन खपा दिया था उन्होंने अपना हीत नहीं देखा अपने कमफ़र्ट जो उनकी चिंता नहीं की वो तो बस देश की आजादी के लिए सब कुछ भूल कर अंग्रेजों से लड़ने चल पड़े थे उस सफर में किसी को फांसी का फंदा मिला किसी के सरीर को गोलियों से भून दिया गया को यांतनाय सहते हुए जेल में ही गुजर गया कहियों की जवानी जिन्दगी जेल में कब गई साथियों हम देश के लिए मर नहीं पाए लेकिन हम देश के लिए जरूर जी सकते हैं मनना हमारे नसीब नहीं था जीना हमारे नसीब है पहले दिन से मेरा मन और मेरा मिशन एक दम क्लियर रहा है मैं स्वराज के लिए जीवन नहीं दे पाया लेकिन मैंने तै किया सुराज और समर्द्य भारत के लिए जीवन समर्पित करूंगा करूंगा